रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटा। आज जो है हम लेक्चर नंबर 18 के साथ टॉपिक हमारा जो है वो 2.6 है और टाइटल है टॉपिक का Time-Varying मैग्नेटिक फील्ड। अब Time-Varying मैग्नेटिक फील्ड के अंदर आज जो हम देखेंगे कि जब हम पार्टिकल को, प्लाज्मा के पार्टिकल को Time-Varying मैग्नेटिक फील्ड के अंदर पुट करते हैं तो हमारे पास क्या रिज़ल्ट आता है, और हम फाइंड आउट करेंगे कि रिज़ल्ट जो है हमारे पास आएगा कि एक मैग्नेटिक मोमेंट जो हमारी है वो कांस्टेंट होगी, ठीक है, और चेंज इन मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो ज़ीरो होगी। ये हमने पहले भी जो है वो चीज़ को समझ चुके हैं एक दफ़ा मैग्नेटिक मिरर के कॉन्सेप्ट के अंदर। अभी जो है इसको एक और तरीके से हम समझेंगे और आज हम देखेंगे कि ट्रांसवर्स वेलोसिटी क्या चीज़ होती है हमारे पास, what is transverse velocity, और PlasmaConfinement क्या है, और एडियाबैटिक कंप्रेशन क्या चीज़ होती है, वो कैसे होती है, ठीक है। और हमारी जो मैग्नेटिक मोमेंट कांस्टेंट होती है तो हमारा मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो किस तरह से कांस्टेंट रहता है। इससे पहले जो है हमने लेक्चर नंबर 17 जो किया उसमें हमने Time-Varying इलेक्ट्रिक फील्ड की और उसमें पोलराइजेशन करंट और पोलराइजेशन ड्रिफ्ट को डिस्कस किया। तो अगर आपने मेरा वो लेक्चर नहीं देखा तो आप जो है वो प्रीवियस प्लेलिस्ट के अंदर जाके देख सकते हैं। बाकी सारे लेक्चर्स जो हैं वन टू लेके आप कह लें 17 आप वो भी विज़िट कर सकते हैं, जिसमें पहला चैप्टर और सेकंड चैप्टर चैप्टर जो है वो शामिल है। सेकंड चैप्टर के अंदर हमने single particle motion Francis F Chen का स्टार्ट किया था और बुक का नाम है introduction to plasma physics and control fusion. अब हम चलते हैं बुक की तरफ और देखते हैं कि बुक में इस टॉपिक को कैसे डिस्क्राइब किया गया है और हमने आज क्या क्या एलेबोरेट करना है। अब ये देखिए बेटा, टॉपिक है हमारा 2.6। इससे पहले हमने पोलराइजेशन ड्रिफ्ट वाला किया और ये सारी चीज़ें हमने समझी। तो अभी जो हमने टॉपिक पढ़ना है वो हमने पढ़ना है Time-Varying मैग्नेटिक फील्ड। वो कहता है कि finally we allow the magnetic field, आखिरकार ठीक है हम इस इस काबिल हो चुके हैं। अब हमारा जो है ये लास्ट टॉपिक भी आप समझ लें कि पार्टिकल मोशन का है, और हम कहते हैं कि इस काबिल हो चुके हैं कि अब जो है हम जो चार्ज है उसको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, जो Time-Varying मैग्नेटिक फील्ड के अंदर पुट करें। अब Time-Varying मैग्नेटिक फील्ड के अंदर पुट करने की उसकी ये कहने की वजह क्या थी? उसके कहने की वजह ये थी कि जब आप Time-Varying मैग्नेटिक फील्ड हम लेते हैं तो हम देखेंगे कि हमारे पास एक इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इंड्यूस हो जाती है। वो कैसे होती है उसको भी हम जो है वो डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद वो कहता है कि magnetic field itself can not impart energy. Magnetic field जो है वो एनर्जी नहीं इम्पार्ट कर सकता और work done by the magnetic field जो है वो ज़ीरो होती है। इसको भी हम समझेंगे कि वो क्या बात करता है, ठीक है। अभी मैं आपको समरी बयान कर रहा हूँ कि क्या क्या चीज़ें समझेंगे। उसके बाद हम जो है वो ट्रांसवर्स वेलोसिटी को समझेंगे, वो क्या होती है। ये इक्वेशंस को ड्राइव करेंगे अपने देसी तरीकों से।
ठीक है। और देसी तरीकों से ये सारी इक्वेशंस ड्राइव करके हम देखेंगे कि हमारा जो पार्शियल म्यू है वो ज़ीरो के बराबर होता है और जो मैग्नेटिक फ्लक्स है पाई आर एल स्क्वायर जो है जब होता है तो बी पाई आर एल स्क्वायर जो है वो कैसे हमारा जो है वो कांस्टेंट रहता है, ठीक है। और वो उसकी इक्वेशन क्या हमारे पास बनती है, एडियाबैटिक कंप्रेशन क्या होती है, why we go for the confinement of plasma, ठीक है। हम प्लाज्मा कन्फाइनमेंट जो है वो करने में कितने हद तक कामयाब हो जाते हैं। तो ये हमारा बेटा आज का मुद्दा है, आज का टॉपिक है, आज हमने इसके ऊपर चर्चा करनी है, इसके ऊपर सारी डिस्कशन करनी है बेटा। तो इससे पहले चलते हैं अपनी स्लाइड्स की तरफ और मैं आपके साथ एक और भी बात डिस्कस करना चाहूँगा साथ ही साथ। अब देखें बेटा होता यूँ है, चलें इसको यहाँ पे चलते हैं। अब इस तरह से है कि बच्चे जो हैं कहते हैं सर आपका लेक्चर नहीं आता, आप लेक्चर जो है वो थोड़ा लीड कर देते हैं और लेक्चर जो है, थैंक यू वेरी मच, आप इंतज़ार करते हैं, ठीक है, मेरे लेक्चर्स के लिए। ये प्रीवियस सारी मेरी स्लाइड्स हैं बेटा लेक्चर्स की, ठीक है, जितने भी लेक्चर्स गुजरे। अब मैं आपको बताना ये चाह रहा था कि एक लेक्चर जो है मैंने इसको डिलीट नहीं किया। अब मैंने लेक्चर जो है वो पहले बनाया, ये 2.6 वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड का पूरा टॉपिक जो है ये म्यू जो है इक्वल्स टू ज़ीरो, ठीक है, और आगे जो है वो मैंने सारा टॉपिक आप समझें कि सब का सब जो है वो mu partial mu equals to zero तक मैंने समझा दिया। समझाने के बाद जब मैंने देखा तो रिकॉर्डिंग मेरी आधे के अंदर रुक गई थी, आधे में रिकॉर्डिंग रुक गई। और ये एक बार नहीं, काफ़ी दफ़ा हो जाता है, कभी कभार कोई और इशू आ गया, ठीक है, एडिटिंग के वक्त इशू आ गया। तो चीज़ों को ऑनलाइन बनाने में जितनी वो चीज़ इजी सिंपल आपको लगती है बेटा, इतनी होती नहीं है, जिस वजह से मैं थोड़ा आपसे एक्सक्यूज़ भी करूँगा और सॉरी भी कहूँगा आपको कि मैं लेक्चर नहीं बना पाता। हालांकि मैंने ये लेक्चर बनाया और मेरी तरफ से अब इसको अपलोड हो जाना चाहिए तब तक, लेकिन ये नहीं हो पाया, ठीक है। तो चलें वो लंबी बात मैं उसको नहीं खींचता और अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो टॉपिक है हमारा 2.6, टॉपिक है 2.6 Time-Varying Varying magnetic field, ठीक है, टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड हम इसको यहाँ पे इस तरह से लिख लेते हैं। अब वो कहता है कि सबसे पहले आपको बेटा ये पता होना चाहिए कि जब charge particle, when a magnetic, when a particle, when a charge particle, ठीक है, जब चार्ज पार्टिकल जो होता है वो मैग्नेटिक फील्ड में इंटर होता है, ठीक है, इंटर्स इन बी, ठीक है, इंटर्स इन मैग्नेटिक फील्ड आप लिख लीजिएगा। देन फिर क्या होता है बेटा, अब हमारे पास एक मैग्नेटिक फील्ड है, लेट्स से कि हमारे पास ये बेटा मैग्नेटिक फील्ड है, ये इसका नॉर्थ है और ये इसका क्या है बेटा, साउथ है। अगर मैं आपको कहूँ कि इसकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन क्या होगी तो आप सिंपली कहेंगे कि सर ये जो है वो बी जो है वो इस डायरेक्शन में होगी, नॉर्थ टू साउथ, ठीक है, हमारी क्योंकि नॉर्थ टू साउथ होती है। अब क्या है कि एक पार्टिकल आया, फॉर एग्जांपल एक पॉजिटिव चार्ज आया, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज आया, वो यहाँ से जैसे ही इंटर हुआ तो जब वो इंटर होगा तो बेटा वो क्या करेगा, सर्कुलर मोशन परफॉर्म करने लग जाएगा। It will start performing circular motion. वो जो वो क्या करने लग जाएगा, वो सर्कुलर मोशन परफॉर्म करने लग जाएगा। अब समझने की बात यहाँ पे ये है कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो है हमने पढ़ा लास्ट जो है वो पोलराइजेशन ड्रिफ्ट पढ़ा, ठीक है, और हमने सिंपल ड्रिफ्ट भी पढ़ी, हमने वी ई भी पढ़ा और वी पी भी पढ़ा, ठीक है। आज की रिलेशन में आपको कहीं भी ड्रिफ्ट वेलोसिटी नज़र नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो है वो हम देखते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो कंपोनेंट होता है वो जनरेट करता है ड्रिफ्ट हमारे पास, और उसकी उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से हमारा जो पार्टिकल है वो आगे को जाता है, ठीक है। विदाउट ई हमारा जो पार्टिकल है वो हम, हम इसमें क्योंकि हम ई को डिस्कस नहीं करेंगे, ई के जो है, ई की हमने, हमने जो है वो Time-Varying magnetic field को डिस्कस करना है, हमने ई की जो है वो, अ, कम से कम जो है वो देखनी है, इम्पैक्ट देखना है। तो हम कहेंगे कि सबसे पहले बी के केस के अंदर, मैग्नेटिक फील्ड के केस के अंदर हमारा जो पार्टिकल है वो सिर्फ सर्कल में मूव कर रहा है, सर्कुलर मोशन कर रहा है, ठीक है। अब let's say that कि यहाँ पे हमारा पार्टिकल जो है उसकी टेंजेंशियल वेलोसिटी कुछ यूँ है, टेंजेंशियल वेलोसिटी कुछ यूँ है। अब टेंजेंशियल वेलोसिटी के आप कंपोनेंट बनाएँ तो जो बी के पैरेलल कंपोनेंट होगा उसको आप कहेंगे we parallel, और जो वी के परपेंडिकुलर कंपोनेंट होगा उसको आप कहेंगे we perpendicular component, उसको आप क्या कहेंगे, we perpendicular component. अब बेटा देखें यहाँ पे कि हमारी जो फोर्स होती है, अब हम अगर आप, अ, मैग्नेटिक फील्ड की जो फोर्स होती है एफ एम की बात करें तो वो किसके बराबर होती है, Q V B sine theta या क्यू वी क्रॉस बी। आप सिंपली इसको वी क्रॉस बी लिखते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो क्यू और बी जो है ना, अ, अब ये यहाँ पे ना राइट हैंड रूल लगता है और F is always perpendicular to V होती है हमारी क्रॉस प्रोडक्ट के अंदर। ये, ये तीनों जो, अ, हमारे जो, अ, वेक्टर्स हैं बेटा, जो फोर्स का वेक्टर है, वेलोसिटी का वेक्टर है और मैग्नेटिक फील्ड का वेक्टर है, ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं और हम जो है इसको फ्लेमिंग राइट हैंड रूल से जो है वो, अ, डिस्क्राइब करते हैं, राइट या लेफ्ट हैंड रूल से, राइट हैंड रूल से डिस्क्राइब करते हैं, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल से। तो ये तीनों क्या होते हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। तो अब यहाँ पे हमें पता क्या चला कि F is perpendicular to B. F हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर टू बी होता है। यानी कि हमारी जो बेटा फोर्स होगी, जो, अ, फील्ड की नज़दीक में फोर्स होगी वो कौन सी होगी, वी परपेंडिकुलर होगी। वी पैरेलल जो है वो नहीं, हम वी पैरेलल को निगलेक्ट करेंगे, ठीक है। अगर आप बुक में पढ़ें एफ francis f. chen की अभी जो मैंने आपको दिखाया, तो वो आपको बताएगा कि वी पैरेलल को हम जो है वो निगलेक्ट कर रहे हैं। क्यों निगलेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमारी फोर्स जो है वो हमेशा परपेंडिकुलर होती है बी के। इसको हम आगे जाके इस्तेमाल भी करेंगे। मैं अभी जब डेरिवेशन लोरेंट्ज़ फोर्स लिखूंगा तो मैं वी परपेंडिकुलर के साथ लिखूंगा, पैरेलल के साथ नहीं लिखूंगा, इसलिए मैं आपको ये पहले समझा रहा हूँ।
उसके बाद वो एक और बात कहता है, वो कहता है कि जो हमारा पार्टिकल है उसके ऊपर जो है वो it it can not perform energy on its impart, it can not impart energy on itself. ठीक है कि वो चार्ज के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड जो है वो एनर्जी इंपार्ट नहीं कर सकती। वो क्या, वो क्या बात करता है? अब देखिए बेटा, हमें पता है कि W किसके बराबर होता है, F डॉट डी एल के बराबर होता है। ठीक है, W is equals to scalar product, work is the scalar quantity and it is equals to the dot product of force and displacement. अब डिस्प्लेसमेंट आपको पता है किस डायरेक्शन में होती है, डिस्प्लेसमेंट हमेशा वेलोसिटी के डायरेक्शन में होती है, वेलोसिटी जो है वो परपेंडिकुलर है। तो हम जो है वो देखेंगे कि F D L cos theta आ जाएगा और परपेंडिकुलर के लिए थीटा क्या होता है बेटा, कॉस 90 होता है। तो cos 90 will be equals to this whole of the term will be equals to F D L W will be equals to 0. This whole of the term will be equals to 0. This means that magnetic field cannot, uh, perform work, cannot perform energy, cannot give energy to, uh, to the, uh, to the particle. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि there is no work done by the magnetic field, there is no energy, uh, given by the magnetic field. Work energy आपने पढ़ा है कि वर्क एनर्जी दोनों जाउल होते हैं, uh, जो वर्क होता है वो एज अ पोटेंशियल सेव हो जाता है। ठीक है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी आपने पढ़ी होगी, उसका आपको जो है वो, अ, आइडिया होगा कि कैसे जो है वो वर्क जो है वो एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। अब हम बात करते हैं किसकी बेटा, अपनी लोरेंट्ज़ फोर्स की। ये सारी चीज़ें हमने समझ ली। इससे पहले एक और थोड़ी सी चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ, फिर हम लोरेंट्ज़ फोर्स की तरफ चलते हैं। तो आपने पढ़ी होगी बेटा फैराडेज लॉ, अगर आपने, अ, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का सेकंड, अ, जो है वो कोर्स पढ़ा होगा, ठीक है, तो उसके अंदर आपने मैक्सवेल इक्वेशंस पढ़ी होंगी। इससे पहले मैं अपने प्रीवियस चैनल के ऊपर लर्न डेली फिजिक्स के ऊपर पढ़ा चुका हूँ, ठीक है, वो सारे, अ, जो हैं वो लेक्चर्स मौजूद हैं, लेकिन अगेन मैं कोशिश करूँगा कि यहाँ पे भी उनको अच्छे तरीके से आपको समझा सकूँ। तो using Faraday's differential form of equation, ठीक है, डिफरेंशियल लॉ जो है, यूजिंग, आप लिखेंगे by using differential form of differential, अब ये मैं क्यों लिख रहा हूँ मैं आपको ये भी बताता हूँ, differential form of Faraday's law, ठीक है, फैराडे लॉ जो है ना वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन वाला, ठीक है, उसकी डिफरेंशियल फॉर्म ऑफ इक्वेशन जो है उसको हम लिखते हैं। तो वो किसके बराबर है बेटा, वो बराबर है कि curl of E is equals to minus partial B by partial T. ये मैक्सवेल की थर्ड इक्वेशन भी है। अगर आप मैक्सवेल इक्वेशन पढ़ते हैं तो मैक्सवेल की चार इक्वेशंस हैं, ठीक है। पहली गाशियन इक्वेशन, पहली जो है वो गाशियन इंटीग्रल वाली है, सेकंड जो है आई कांट रिकॉल, वो मैग्नेटिक फ्लक्स वाली है, ठीक है, कि नो मोनोपोल एग्जिस्ट, divergence of B is equals to zero. तीसरी जो इक्वेशन है हमारी वो इक्वेशन है ये वाली, curl of E is equals to partial B by partial T, और फोर्थ जो है वो equation I can't recall that, ठीक है। तो इसको आप इक्वेशन नंबर वन का नाम भी दें। और ये इक्वेशन कहती क्या है, what does this equation mean, हम पहले जो है इसको समझेंगे। बेटा मैं थोड़ी सी अपनी स्पीड आहिस्ता रखूंगा, मैं थोड़ा तेज़ अगर चलता हूँ तो मुझे ऐसे लगता है कि मैं शायद चीज़ों को ना अपने ऊपर भी वो खुद भी मुझे सांस चढ़ जाता है और मैं लगता है कि तेज़ बहुत जाने लग गया हूँ। अब देखिए बेटा ये इक्वेशन क्या कहती है। First of all we have to understand what this equation mean. This equation means कि जब भी हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगी टाइम की रिस्पेक्ट से, ठीक है, जब भी हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगी टाइम की रिस्पेक्ट से, so there will be an electric field induced with it. जब भी कोई पार्टिकल को हम पुट करेंगे वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड में तो there will be a time, there will be an induced electric field, उसके साथ एक इलेक्ट्रिक फील्ड भी पैदा हो जाएगी, ठीक है। आपने देखा होगा कि जैसे चार्ज मूव करता है तो हम कहते हैं कि मोशन ऑफ चार्ज जो करंट होता है उसके गिर्द मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो जाती है, एम्पेयर्स लॉ के, हम एम्पेयर्स लॉ में पढ़ते हैं। इसी तरह जब मैग्नेटिक फील्ड चेंज होती है बेटा, ठीक है, जब Time-Varying मैग्नेटिक फील्ड होती है तो वो मैग्नेटिक फील्ड के साथ साथ एक जो है नई उसकी जो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड भी वो इंड्यूस कर देता है, ठीक है। इसकी डिटेल जो है आपको मैक्सवेल इक्वेशंस अगर आप उसको समझना चाहें, ठीक है, physical importance of Maxwell equations को अगर आप सर्च करें तो उसमें आपको ये मिल जाएंगी। तो ये कपल इक्वेशन आती है हमारे पास। अब इस कपल इक्वेशन को हम जो है वो लिख लेते हैं इस तरह से कि curl of E is equals to minus B का डॉट, इसको इस तरह से लिखा जा सकता है, पार्शियल बाय पार्शियल टी है तो डिफरेंशियल फॉर्म में हम इसको डॉट के जरिए में लिख देते हैं। अब जो है हम इसको इसको कहते हैं वन, इक्वेशन वन कहते हैं इसको, इसको नहीं कहते, मैं हमेशा इसको कह देता हूँ, इसको नहीं, इसको इक्वेशन वन कहना है। नाउ यूजिंग लोरेंट्ज़ फोर्स, अब हम आगे अपनी लोरेंट्ज़ फोर्स की तरफ। नाउ यूजिंग लोरेंट्ज़ फोर्स, ठीक है, अब हम इस्तेमाल करेंगे लोरेंट्ज़ फोर्स का, ठीक है। अगर मैं बेटा चेक कर लूँ एक दफ़ा काइंडली, अगर अब बुरा मत मनाइएगा, मैं देख लूँ कि मेरी क्या रिकॉर्डिंग चल रही है। हाँ जी चल रही है रिकॉर्डिंग, क्योंकि देखना ज़रूरी है बेटा। पहले जो है मैंने लेक्चर बनाया तो वो इसी तरह से फिर मुझे काफ़ी मेरा घंटा वो ज़ाया हो गया सारा, और आपको मैं बताऊं कि इंसान जो है वो टूट जाता है कि ये क्या मैं इतनी मेहनत कर रहा था। तो F is equals to क्या है, F is equals to Q into E plus V cross B, ठीक है, Q into V E plus V cross B. यहाँ पे हम जो है मैंने आपको बताया अभी पीछे बताया कि हमारे पास जो है वो वी परपेंडिकुलर कंपोनेंट होगा फोर्स का। We parallel component को हम जो है वो डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड में जो फोर्स होती है वो परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको फोर्स को इस तरह लिख सकते हैं कि D V perpendicular divided by D T and it is equals to Q into E, ठीक है, plus Q into V cross P, V cross B. Since हमारे पास बेटा क्या है कि ये टर्म हमने देखी कि क्यू वी बी वाली जो फैक्टर है ये वर्क डन हमारा जीरो आ रहा है, it can not inform, impart any kind of energy in the system. So हम क्या करेंगे बेटा, we will say that कि हम इस टर्म को जो क्या कर लेंगे, इस टर्म को हम कहेंगे कि it, it goes to zero बेटा, इसका इफेक्ट नहीं है जब तो हम इसको डिस्कस भी नहीं करेंगे। जब ये पार्टिकल को इफेक्ट नहीं कर रही तो we will, we won't discuss this equation right now. हम जो है सिंपली क्यू ई को लेके चलेंगे और यहीं से क्यू ई के फॉर्म से हम जो है वो कर्ल ऑफ ई बनाएंगे और कर्ल ऑफ ई से जो है वो मैग्नेटिक फील्ड का इफेक्ट बताएंगे कि कैसे जो है ये मैग्नेटिक फील्ड जो चेंज हो रही है ये जो है वो, अ, time varying electric, time varying magnetic field generate कर लेती है जो चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड है। अब होता कुछ यूं है बेटा कि हमने करना क्या है कि मल्टीप्लाई कर देना है, multiplying this equation, this equation with, with बेटा, uh, v perpendicular, v perpendicular। अब ये क्यों कर रहे हैं बेटा, अगर आपने देखा हो तो म्यू कांस्टेंट हमने निकालना है, म्यू का यहाँ पे कोई भी नाम और निशान नहीं है, तो म्यू जो है वो हमने बनाना है। अब म्यू कैसे बनाना है बेटा वो हमने देखना है, ठीक है, वो हमने जो है वो देसी तरीका लगाना है इस पे। तो v perpendicular, ठीक है, और इसको आप कह लें कि m d v perpendicular by d t और this equals to, uh, v, uh, q E V perpendicular, दूसरा तो हमने कर दिया जीरो, ठीक है। अब देखें होता क्या है, ठीक है, यहाँ पे डॉट बेशक डाल लें, नहीं डाल, ना भी डालें तो कोई बात नहीं। अब होता कुछ यूं है बेटा कि आप ना ये डी बाई डी टी इसका कॉमन ले लें, ये बाहर निकाल लें, D by D T common निकाल लें, तो आप इसको लिखेंगे half of M V perpendicular square. इसको आप इसको सॉल्व करें, ठीक है, तो आप वी पे लिखेंगे तो वो टू we आएगा, टू टू से कट जाएगा और we perpendicular same, दोबारा से आपकी ये वाली इक्वेशन जो है वो वापस आपके पास आ जाएगी, equals to Q E ठीक है। ये हमारी क्या है बेटा, ट्रांसवर्स, इसको कहते हैं ना ट्रांसवर्स वेलोसिटी, ठीक है। और ये बराबर किसके होती है बेटा, D L by D T, ठीक है। डी एल क्या है हमारा, डी एल जो है वो, अ, डिस्प्लेसमेंट है बेटा in, in, in the direction of the V perpendicular, ठीक है, in the direction of V perpendicular, ठीक है। तो D L by D T, इसको आप लिख लेंगे D L by D T. अब आपने क्या करना है बेटा कि आपके पास ये इक्वेशन आ गई, दोनों तरफ डी टी भी है, ठीक है। तो मैं एक छोटा सा स्टेप कर देता हूँ बुक वाला, ठीक है, बुक वाला स्टेप करता हूँ। इसको आप लिख लें यहाँ पे पार्शियल के साथ ले लें और डी टी जो है ये वाला डी टी जो है उधर ले जाएं, ठीक है। वैसे तो मैं इसको कैंसिल आउट करवा देता हूँ, लास्ट मैंने इसको कैंसिल आउट करवा के किया था, लेकिन मैं अब बुक को थोड़ा सा बुक का एक, एक स्टेप फॉलो कर लेता हूँ। तो Q E dot D L, ठीक है, डॉट डी एल, तो ओवर डी टी यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, डी टी। मैंने अभी डी टी डी टी से कैंसिल आउट नहीं किया, हालांकि हो जाता है, ठीक है। बुक का एक मैंने जो है वो स्टेप फॉलो करना है। अब देखिए बेटा टी, टी की रिस्पेक्ट से ना वो यहाँ पे क्या कर देता है, कहता है कि इंटीग्रेट करें इसको for a complete whole cycle जो है ना वो कहता है for complete cycle, complete cycle के लिए। अब आपको पता है कि कंप्लीट साइकिल में क्या है, टाइम कितना लगता है, टाइम जो है वो टी, टाइम पीरियड के बराबर होता है ना, टी बराबर होता है। टी क्या होता है, time required for one complete cycle या वन कंप्लीट ऑसिलेशन, ठीक है। तो वन कंप्लीट साइकिल जो है वो एक सर्कल जो है वो चार्ज जब करेगा तो वो क्या होगा, टी के बराबर होगा। तो आप इसकी लिमिट्स क्या होंगी, जीरो से टी, ठीक है, जीरो से टी के बराबर होंगी। तो अंदर जो है वो आप लिख लें Q E dot D L by D T. बेटा ये D L by D T जो है ना, आप, आप, अब, अब जो है ना आप बेशक इसको अंदर वाला आपके पास है, ये लिमिट्स उसने पुट करने के लिए सिंपली डी डी टी दोनों तरफ लिखा, आप इसको कैंसिल आउट भी कर सकते थे। M V perpendicular by square. अब आप बेशक इसको निकाल दें, आपकी लिमिट्स हैं आपने पुट कर ली हैं, ठीक है। तो अब जो है वो टी है। अब टी की जगह उसने क्या लिखा हुआ है बेटा, उसने लिखा हुआ है two pi over omega C. वो कैसे आया टी की जगह, उसने तो टी शायद लिखा भी ना हो, two pi over omega C लिखा होगा। अब two pi over omega C क्या है, वो कैसे आया, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ वो कैसे आया। M V perpendicular square, M V perpendicular square is equals to, यहाँ पे वो लिखता है जीरो से लेके two pi over omega C, और बीच में जो है वो आ, क्या लिखता है कि Q E, Q E dot D L, I think so यही जो है वो इक्वेशन थी, ये कट गया तो Q E dot D L. अब ये इक्वेशन टी की जगह ये कैसे आया, how this T is equals to two pi over omega C, जो कि वो बुक के अंदर पुट करता है। अब हमें पता है कि टी किसके बराबर होता है, वन ओवर एफ के बराबर होता है, टी बराबर होता है वन ओवर एफ के, और ओमेगा किसके बराबर होता है, टू पाई एफ के। आप समझे ओमेगा सी किसके बराबर, टू पाई एफ के।
अब करना ये है कि यहाँ से एफ की वैल्यू निकाल लेनी है, तो एफ की वैल्यू क्या आ जाएगी, एफ की वैल्यू आ जाएगी ओमेगा सी ओवर टू पाई। यहाँ पे आप पुट करेंगे एफ की वैल्यू, ठीक है, तो टू पाई यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है थर्ड से फर्स्ट में चला जाएगा, फर्स्ट ये जो है ओमेगा सी नीचे रह जाएगा, तो टी आपके बराबर आ जाएगा two pi over omega C के। तो ये तो हमारी हो गई पुट लिमिट, ठीक है, इसको हम कर लेते हैं रफ वर्क वाला का। अब by applying Stokes theorem, by applying Stokes theorem, अगर आपने मैथमेटिकल मेथड्स का जो है वो टॉप, अ, कोर्स पढ़ा हुआ तो उसमें आपने स्टोक्स थ्योरम और वो डाइवर्जेंस थ्योरम वगैरह पढ़े होंगे, तो उसमें से हम स्टोक्स थ्योरम को अप्लाई करेंगे, ठीक है। स्टोक्स थ्योरम क्या होता है? स्टोक्स थ्योरम कहता है कि जो यहाँ पे टर्म जिसका लाइन इंटीग्रल लिया जा रहा है ओवर अ क्लोज्ड पाथ, ये क्लोज्ड पाथ के लिए, ठीक है, यहाँ पे आप लिख सकते हैं क्लोज्ड पाथ, तो वो किसके बराबर आ जाता है, कर्ल ऑफ ई, उसके कर्ल के बराबर, ठीक है, और साथ उसके क्या होता है, D of S surface integral, साथ उसके क्या आ जाता है बेटा जी, सरफेस इंटीग्रल आ जाता है, और साथ जो है वो हमारा partial half M V perpendicular square, ठीक है। अब यहाँ पे आपने करना क्या है, सिंपली आपने करना यूँ है कि कर्ल ऑफ ई के जगह बी डॉट लगा देना है, ठीक है, कर्ल ऑफ ई की जगह लगाना है बी डॉट, और ये आपका आ जाएगा पार्शियल, ठीक है। यहाँ पे मैंने नेगेटिव साइन नहीं लगाया क्योंकि वो इंड्यूस्ड जो था वो ऑपोजिट डायरेक्शन के लिए था, उसको हम, अ, निगलेक्ट करते हैं, ठीक है, फिल वक्त उसको, और अगर आप लगाएंगे बेटा तो फिर आपकी आगे कैलकुलेशन में आपको जो है वो साइन उल्टाने पड़ेंगे, साइन में आपको मसला होगा, इसलिए मैंने जो है वो यहाँ पे अप्लाई नहीं किया। अब करना क्या है, करना कुछ यूं है बेटा कि आपने सबसे पहले तो इस डी एस को, अ, डी एस को ओपन अप करना है। आपको पता है कि सरफेस एरिया सर्कल है, ठीक है, सर्कुलर मोशन में मूव रहा है, मूव कर रहा है, तो सर्कल के अंदर क्या होगा, अ, जो बी, यहाँ पे देखें ये क्या हो रहा है, हैंग क्यों हो रहा है, let me unplug and then plug it again, okay अब ठीक है। तो सबसे पहले हम करेंगे बेटा इसको इस तरह कि, अ, ये जो है ना इसका सरफेस इंटीग्रल अगर आप लेंगे बेटा तो वो आपको बराबर आ जाएगा P dot pi R L square, I R pi R L square, ठीक है, आर परपेंडिकुलर चलें आप कर दें, लार्मर रेडियस, ठीक है, ये लार्मर रेडियस है हमारे पास आर परपेंडिकुलर आर स्क्वायर, क्योंकि एरिया किसके बराबर होता है, S is equals to area है, तो S is equals to pi R square, यही होता है हमारा surface, uh, area of circle, is equals to partial half M V perpendicular square. अब अगर हम प्रीवियस लेक्चर्स में देखें, मैग्नेटिक मिरर वाले प्रीवियस लेक्चर्स में हम चलते हैं, मैं आपको वहां से ना एक वैल्यू दिखाता हूँ, ठीक है। हम यहाँ पे देखते हैं वो वैल्यू कहाँ पे है, मैग्नेटिक मिरर वाली, हाँ यहाँ पे होगी, ये रही। तो म्यू हमारी किसके बराबर है बेटा? देखिए half m v perpendicular square over b, ठीक है। ये कैसे आया, ये बात की बात पुरानी, लेकिन ये बराबर किसके है? हाफ परपेंडिकुलर बी। अगर मैं यहाँ से म्यू बी निकालूं तो वो किसके बराबर होगा? Half m v perpendicular square के, इसी के बराबर होगा ना, ठीक है। तो मैं लिख सकता हूँ half m v perpendicular square is equals to mu b. यहाँ से मैं मैग्नेटिक मोमेंट लाना चाह रहा था, ठीक है, यहाँ से मैं मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो लेकर आना चाह रहा था। तो हमारी कहाँ गई डेरिवेशन, ये थी, हाँ जी यही थी। तो यहाँ पे जो है मैं लिख सकता हूँ partial mu b is equals to b, और इसको मैं थोड़ा सा करूँगा रीअरेंज। करना क्या है, मैंने इसको थोड़ा सा करना है रीअरेंज, और उससे पहले मैं इसको ऐसे करता हूँ कि, अ, v is equals to r omega वाला फार्मूला भी ओपन अप कर लेता हूँ। V is equals to r omega, omega c, r perpendicular omega c, ठीक है, v perpendicular आप इस तरह से लिख सकते हैं, आर एल लिख लें, आर पर आर एल लिख दें, लार्मर रेडियस। चलें, तो यहाँ पे आर किसके बराबर होगा, v perpendicular omega c के, तो आर स्क्वायर किसके बराबर होगा, वो v perpendicular square over omega c square. तो यहाँ पे आएगा v perpendicular square over omega c square. अब करना क्या है कि आपने एक ओमेगा की वैल्यू लिखनी है, एक ओमेगा जो है उसको आपने क्या कर देना है, उसको एज इट इज लिखना है। क्यों लिखना है वो भी मैं बताता हूँ आपको, ठीक है, सारी बातें बताई जाएंगी आपको, टेंशन नहीं लेनी आपने। तो आपके पास क्या आ जाएगा, आपके पास आएगा बी, ठीक है, v परपेंडिकुलर स्क्वायर एम, ठीक है, पाई, और मैंने आपको नीचे कहा कि उसकी वैल्यू पुट करनी है बी, ठीक है, क्यू बी ओवर एम होता है ना, तो क्यू क्यू के साथ मैंने कैंसिल आउट, अगर चलें यहाँ पे क्यू लिख लें, ठीक है, तो क्यू क्यू के साथ कट गया, और वो जो नीचे एम था वो मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है, वो मैंने ये लिख दिया। तो हमारे पास जो इक्वेशन रह गई वो रह गई B dot V perpendicular square और एम और पाई, ये पाई था, ठीक है, ये pi over B. After rearranging this equation हमारे पास होगा partial mu b is equals to, यहाँ पे, अ, जो है मैं इसको अगर रीअरेंज करूँ तो मैं इसको लिख सकता हूँ half m v perpendicular square. मैंने अब हाफ खुद से लिखा, हाफ नहीं था यहाँ पे, तो यहाँ पे मुझे जो है वो टू खुद से मल्टीप्लाई, डिवाइड भी किया और मल्टीप्लाई भी कर दिया, टू पाई, ठीक है, और साथ ही साथ, अ, ओवर ओमेगा सी, यहाँ पे ओमेगा सी भी था, ठीक है, एक ओमेगा सी भी आता था यहाँ पे बेटा, क्योंकि हमने जो है वो उसके मैंने आपको बताया था ना कि एक ओमेगा सी की वैल्यू लिखनी है और एक ओमेगा सी साथ उसी तरह आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक ओमेगा सी भी था, तो साथ जो है वो यहाँ पे ओमेगा सी, और यहाँ पे जो है मैं लिखूंगा बी डॉट ओवर बी, ठीक है, बी डॉट ओवर बी। अब ये टर्म हमारी पहले मैंने आपको बताया कि किसके बराबर है, म्यू बी के बराबर है, ठीक है, 2 पाई ओवर ओमेगा सी, और यहाँ पे जो है वो बी डॉट ओवर बी के बराबर है। ये बी बी के साथ कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पे मैं अगर इसको कर, लिखता हूँ तो ये मैं लिखूंगा partial B partial mu plus, यहाँ पे अब जो है वो म्यू बाहर आएगा तो पार्शियल बी, ठीक है। ये मेरे पास जो है वो दोनों पे मैं अलग-अलग से अप्लाई कर दूंगा, ठीक है, मैथमेटिकल रूल जो है। अब मेरे पास क्या रह गया, 2 pi by omega C. 2 pi by omega C किसके बराबर था, टी के, I think so बराबर था। ये देखें 2 पाई बाय ओमेगा सी किसके बराबर था, टी के, तो मैं लिख दूंगा T mu B dot, T mu B dot, और यहाँ पे मैं लिखूंगा B partial mu by plus mu partial B. अब बेटा इसको अगर आप सॉल्व आउट करते हैं तो ये क्या है बेटा, म्यू आप कह लें कि टी, ठीक है, यहाँ पे इसको लिख लें partial B dot into T लिखें आप इसको टी लिखें टी। अब देखिए हमारे पास टी दो वेरिएबल्स आ गए, पहले सिर्फ बी था, तो इसको अगर आप सॉल्व आउट करेंगे तो ये आ जाएगा म्यू पार्शियल बी और कंप्लीट रोटेशन के लिए पार्शियल टी और इंटू टी, ठीक है। वो जब आप टी का लेंगे बेटा पार्शियल बाय पार्शियल टी, तो वो आपका, अ, टी के ऊपर, अ, आपका जो है वो वेरिएबल चेंज होगा, तो आपका ये आ जाएगा mu partial B, mu partial B. तो आप इसको लिख सकते हैं म्यू पार्शियल बी, ठीक है। ये मैथमेटिकल स्टेप्स हैं बेटा, आपको अगर आपकी मैथ्स ठीक है, आपके, आपको बेसिक पता है उनकी, तो आप इनको सॉल्व आउट कर सकते हैं, ठीक है। वैसे आप जो है वो कहेंगे ये कैसे आ गया था, तो ये कैंसिल आउट हो गया, ये दो चीज़ें कैंसिल आउट हो गई, तो आपकी बी, तो आपकी इक्वेशन बनी वो क्या बनी, B partial mu equals to zero, ठीक है। बी यहाँ पे डिवाइड वहाँ पे करके ख़त्म कर दें, तो ये फर्दर जो है आपके पास आएगा partial mu equals to zero, partial mu equals to what, zero. अब हमारे, हमारी डेरिवेशन जो थी वही ये थी कि पार्शियल म्यू को हमने क्या करना है, ज़ीरो करना है, तो म्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आ गया, कांस्टेंट आ गया। यहाँ पे म्यू क्या आ गया हमारे पास, कांस्टेंट आ गया। अब वो कहता क्या है हमें, अब हम जो है वो francis f. chen की बुक की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि वो यहाँ पे क्या कहता है, ठीक है। हमने सारी उसकी डेरिवेशन कर ली, ठीक है, मैंने आपको ये भी कर लिया, यहाँ से स्ट्रोक थ्योरम हमने अप्लाई किया, हमने जो है वो लिमिट्स भी अप्लाई की 2 पाई ओवर ओमेगा सी वाली, सारा कुछ करने के बाद, ठीक है, हम जो है वो यहाँ पे आ गए कि पार्शियल म्यू जो है वो ज़ीरो होता है। अब वो कहता है कि the magnetic moment is invariant, uh, in invariant is in slowly varying magnetic field, ठीक है। अब मैग्नेटिक वेरी, uh, जो मोमेंट है, जो म्यू है हमारा, वो इनवेरिएंट होगा, वो चेंज नहीं करेगा, वो कांस्टेंट होगा, ठीक है। इन अदर रिस्पेक्ट आप कह सकते हैं it will be constant, ठीक है, कि जब हमारी मैग्नेटिक फील्ड वो स्लोली टाइम के रिस्पेक्ट से वेरी करेगी।
अब वो क्या कहता है कि बी जो है वो, uh, as the B, uh, field varies in strength, B की जो है वो वेरी करती है स्ट्रेंथ के अंदर, बी जो है वो स्ट्रॉन्ग भी हो सकती है, बी जो है वो वीक भी हो सकती है, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रॉन्ग भी हम कर सकते हैं, वीक भी कर सकते हैं। तो इसकी स्ट्रॉन्ग या वीक करने से हमारा लार्मर ऑर्बिट जो है, जो हमारा लार्मर रेडियस है, आप दूसरे अल्फाज में कह सकते हैं, वो कम या ज़्यादा हो सकता है, वो कम या ज़्यादा हो सकता है। And the particle lose and gain transverse energy, particle का जो we perpendicular है बेटा वो कम या ज़्यादा हो सकता है। ट्रांसवर्स एनर्जी कम या ज़्यादा होने का मतलब कि उसका we perpendicular component जो है, ट्रांसवर्स वेलोसिटी कंपोनेंट जो है वो कम या ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि half of M V perpendicular square है, ठीक है। मैं आपको ये सारी इक्वेशन जो है ना वो एक दफ़ा, अ, अ, जो इक्वेशन लिख के समझाऊंगा। This exchange of energy between the particle and the field described by simply equation 2.73, ये देखें, ये बताती है कि ये कांस्टेंट म्यू हमारे पास कांस्टेंट होगा। इससे क्या होगा, the invariance of mu allows us to prove easily between the well-known theorem the magnetic flux through a Larmor orb-, orbit is constant. अब ये वो क्या कहता है कि मैग्नेटिक फ्लक्स, बहुत ज़रूरी बात कि मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो लार्मर ऑर्बिट में से हमेशा कांस्टेंट रहता है। कैसे कांस्टेंट रहता है, कैसे कांस्टेंट रहता है, ठीक है। अब वो मैं आपको समझाता हूँ, फिर ये इक्वेशन की तरफ आते हैं कि ये क्या कहती है। एक तो ये जो चीज़ आ जाती है ना, अब देखें बेटा, सबसे पहली बात उसने क्या की, उसने कहा जी, अ, कि अब सबसे पहले उसने कहा कि म्यू हमारा कांस्टेंट है और आर मैग्नेटिक फील्ड जो है वो वेरी करती है। बी जो है वो क्या हो सकती है, वीक भी हो सकती है बेटा, वीक के ये स्पेलिंग होते हैं ना, और स्ट्रॉन्ग भी हो सकती है, ठीक है। अब बी जो है वो कैसे जो है वो, अ, रेडियस या, अ, आप कह लें कि ऑर्बिट का जो उसने कहा कि जो हमारा ऑर्बिट है उसके साइज को कैसे छोटा बड़ा कर सकती है। अब हमें पता है बेटा कि ओमेगा सी किसके बराबर होता है, क्यू बी ओवर एम के, Q B over omega is equal to Q B over M. यहां से अगर आप कहें तो V is equal to R omega, V is equal to R omega. B strong, ठीक है बेटा। आप अब अगर आप यहां से मैं कहता हूं कि we perpendicular है, we perpendicular constant है, एक ओमेगा बढ़ेगा, बी बढ़ेगी, ठीक है बेटा, तो ओमेगा बढ़ेगा, ओमेगा बढ़ेगा तो वी बढ़ेगा, बी बढ़ेगा तो ओमेगा बढ़ेगा। ओमेगा is, आप कह लें omega is directly proportion to B, ठीक है, strength of B, magnetic strength of B, ठीक है, आप इसको स्ट्रेंथ कह लें, ठीक है। उसके बाद directly proportion to V perpendicular, omega is directly proportion to V perpendicular, लेकिन it is inversely proportion to R. Larmor radius के जो है बेटा वो इन्वर्सली प्रोपोर्शन है। ये आपने इक्वेशन जो है वो समझनी है। सारे रिलेशन को अगर आप जोड़ें तो आपकी कुछ इक्वेशन इस तरह से बनेगी कि ओमेगा सी बढ़ेगा तो बी बढ़ेगा तो ओमेगा सी बढ़ेगा, ओमेगा सी बढ़ेगा तो वी बढ़ेगा, अगर वी बढ़ेगा तो आर जो है वो कम हो जाएगा। ठीक है, आर जो है हमारा उसकी अगर आप देखें ओमेगा सी के साथ तो वो आपका इन्वर्स रिलेशन आएगा। ठीक है, वी अगर कांस्टेंट होगा। अब देखें होता क्या है, ठीक है, जहां पे बी बढ़ी आर कम हो गया, बी बढ़ा आर कम हो गया। अब वो कहता क्या है, मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है? मैग्नेटिक फ्लक्स लेट्स से जो है हमारा फाई है तो वो किसके बराबर होता है बेटा? B multiply by B dot S. S जो है वो हमारा क्या है, सरफेस एरिया, आप कह लें कि एस, ठीक है, सरफेस एरिया एलिमेंट, जो सरफेस एरिया एलिमेंट होता है उसके बराबर। अब ए किसके बराबर है, पाई आर एल का स्क्वायर, लार्मर रेडियस फाई। अब लेट्स से दैट कि बी बढ़ गया, बी बढ़ गया, आर को क्या होना पड़ेगा, कम, आर को क्या होना पड़ेगा, कम। एक बढ़ा दूसरा कम हो गया, ओवरऑल चीज कांस्टेंट रहेगी। बी कम हुआ आर बढ़ गया, ओवरऑल फिर भी चीज़ कांस्टेंट रहेगी। एक बढ़ी है दूसरी कम हो रही है। जैसे मैं कहता हूँ मेरे मेरे मेरी जेब के अंदर सौ रुपया है, दोनों जेबों के अंदर मैं कहता हूँ मेरी दो जेबें हैं, मेरी मेरी कमीज़ की दो जेबें हैं, उन दोनों जेबों के अंदर सौ रुपया। मैं कहता हूँ एक में पचास है तो दूसरे में भी पचास होगा, मैं कहता हूँ एक में साठ है तो दूसरे में चालीस होना चाहिए। ठीक है, सौ अगर मैं इधर हंड्रेड कांस्टेंट रखना है तो अगर इसमें साठ होगा तो इसमें चालीस होना चाहिए, इसमें तीस होगा तो इसमें सत्तर होना चाहिए। ठीक है, ये बढ़ेगा ये कम होगा, ये बढ़ेगा ये कम होगा। तो यही वो कह रहा है कि क्या होता है कि बी कम या ज़्यादा होती है, ऑर्बिट छोटा बड़ा होता है, एट द एंड हमारे पास आंसर जो है वो क्या आता है, मैग्नेटिक फ्लक्स जो है हमारा वो क्या होता है, वो कांस्टेंट रहता है। ठीक है, टाइम वेरिएंट जब मैग्नेटिक फील्ड होती है तो उसमें हमारे पास जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है वो क्या कहता है, हमारे पास वो कांस्टेंट आता है। Larmor orbit is constant, magnetic flux through Larmor orbit is constant. ठीक है, तो यहाँ पे वो जो है वो इसकी इक्वेशन फाइंड आउट कर लेता है, v is equals to R omega से पुट करके और two pi m over Q mu कह देता है। तो वो कहता है कि देयरफॉर फाई भी हमारे पास कांस्टेंट है और म्यू भी हमारे पास कांस्टेंट है। इस प्रॉपर्टी को वो कहता है कि हम यूज़ करते हैं एडियाबैटिक कंप्रेशन के अंदर। ठीक है, कि हम क्या करते हैं, नो हीट चेंज के साथ उसको कंप्रेस कर लेते हैं और कंफाइनमेंट हम कर लेते हैं। और पहले भी मैंने आपको बताया था कि हमें क्या है कि हमें प्लाज्मा की कंफाइनमेंट ही चाहिए। ठीक है, और मैग्नेटिक मिरर के नतीजे में हम जो है उसको आगे पीछे ट्रांसफ़र भी करते हैं। ठीक है, और उसको कन्फाइन करने की कोशिश करते हैं। वो दो एरियाज़ बताता है, ठीक है, और उन एरियाज़ के अंदर बताता है कि उसको जो है हम कन्फाइन करते हैं और कोशिश करते हैं कि वो बाउंड्रीज़ के साथ अटैच ना हो। ठीक है, हीट एक्सचेंज हमारे पास ना हो, एडियाबैटिक सिस्टम हो हमारा, क्योंकि जब हीट एक्सचेंज हो जाएगी तो तब हमारी जो बॉडी है बेटा वो क्या करेगी, आप कह लें कि वो उसकी जो है एनर्जी वो लॉस करेगी और प्लाज्मा की एफिशिएंसी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो दिस वाज इट बेटा, आज का लेक्चर इतना ही था। आई होप सो जो है ये जो है वो रिकॉर्ड भी हुआ होगा। और आज के क्वेश्चन जो हैं आपने कुछ भी पूछना हो बेटा तो नंबर जो है वो आपको मेरी स्लाइड के ऊपर शो भी हो रहा होता है, यू कैन आस्क मी, ठीक है। और जैसे स्टूडेंट्स आस्क कर लेते हैं मुझसे। आज के लिए इतना ही, फिर हम जो है इसकी समरी हो सके तो बयान करेंगे, नहीं तो हम अपना नेक्स्ट चैप्टर भी स्टार्ट करेंगे जो कि प्लाज्मा एज अ फ्लूइड का है, जिसकी बहुत स्टूडेंट्स मुझे जो हैं वो मैसेज कर रहे हैं कि सर वो बना लें। तो thank you very much for today बेटा, thank you for giving me the time. अस्सलाम वालेकुम बेटा।